हेलो एब्रीबन वेरी वेरी गुड माउनिंग कैसे हो आप सब हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उमीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे बहुत खुश होंगे मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे आप सबी का आपके अपने चैनल एसके ब्लोक्स में बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड सब से पहले आप सबी को मेरी रामरा ये सुबह साड़े 6 बजे का टाइम है और अभी मैंने सापसफाई का काम शुरू किया है और अभी सिरफ मैं जाडू लगाऊंगे और डस्टिंग का काम करूंगी पोचा मैं अभी नहीं लगाऊंगी पोचा मैं कपड़े प्रेस करने के बाद लगाऊंगी क्योंकि बहुत सारे कपड़े रखे हुए हैं कल भी मुझे टाइम नहीं मिला था और कई बार क्या होता है जैसे मालिया रसोई की काम से फ्री होते हैं सारा काम कंप्लीट करते हैं तो लगभग 12 बच जाते हैं और फिर मन नहीं करता है कि लगे हाथ अप मैं प्रेस भी कर लूँ क्योंकि ठकावट भी हो जाती है कमर भी दर्द करने लग जाती है लेकिन फिर आज मैंने सोचा कि चलो मैं बाकी के काम बाद में करूंगी पहले कपड़े प्रेस कर देती हूं जाड़ू लग चुकी है अभी 7 बचे हैं डस्टिंग का काम हो गया है और आज है 14 अप्रेल यानि मेक है हमारे यहां तो मेक ही बोलते हैं किसी और जगे पर साइथ कुछ और बोलते होंगे आपके वहाँ पर क्या बोलते हैं 14 अप्रेल के दिन को आप सब मुझे कमेंट्स क करके जुरूर बताईए हमारे हरियाने में तो मेक ही बोलते हैं और एक पुरानी काहवत भी परचलीत है कि आई मेक आला सुका एक कम एक क्योंकि इन दिनों में गेहूं की कटाई चल रही होती है आजकल तो मसीनों से सब काम होने लगे हैं जल्दी ही सब काम हो जाते हैं पह चावल धो के और भीगो के रख दिये हैं कि कपड़े प्रेस करूंगे ना तब तक चावल अच्छे से फूल जाएगी और फिर पोचा लगाने से पहले मैं दूद में चावल डाल के और गैस का फ्लेम कम कर दूँगी और खीर को पकने के लिए छोड़ दूँगी पोचा ल दिये हैं और यह विशाल के पापा जी के कुर्ते पजाम में जादा है मेरा तो सिरफ एक ही सूट है और एक कुर्ता सासुमा का है क्योंकि सलवार उनकी आजगल होती नहीं है पजामा पहनती है तो पजामा अलग तरह के कपड़े का होता उस पर प्रेस की जुरूरत नहीं पड़ती है तो एक कमी जुनका है एक सूट मेरा है बाकी इनके है तो यह सारे कपड़े प्रेस करके और इनको इनकी जगह पर सैट कर देती हूं फिर पोचा लगाऊंगी खीर बनने के लिए रख दूँगी और फिर मैं अपना नहा दो के और रसोई का काम संभाल लूँग एक सूट तो जो मैंने पहना हुआ था ये धो लिया है और एक मैंने नया सिल्वा के रखा था उसको कभी पहना नहीं है बस ऐसे ही रखा हुआ था तो सोचा कि गर्मी का सूट है इसको पानी में से निकाल देती हूं और फिर मैं इसको पहनना शुरू कर दूँगी तो इसक और शाम के टाइम पर अगर जैसे टाइम मिल गया तो मैं इन दोनों सूट पर प्रेस कर दूँगी तो ये काम भी होता चला जाएगा और खीर मेरी बनके हो गई है तैयार सबजी भी मैंने काट के रखी हुई है सारी तैयारी हो चुकी है फिर ये एक सबजी में छोंक लगा होती है को ये काइर आख साथ कैंगी नहीं कर दूंद्थी चुकी हुई तो कई बार तो फिर घुका अगले दिन कंगी करनी पड़ती है नोगे सबजी में छोंक लगा देती हूं तेल इधर मेरा लगवक गरम हो चुका है और प्याज को छोंक लगाकर आज सबजी नहीं बनाऊंगे मैं इसमें जीरा और थोड़ी सी सौंप डालूंगे जीरा और सौंप का जो हम च्षोंक बनाते हैं इसे आलू मटर की तरी वाली सबजी खाने में बहुत ही स्वादिश्ट लगती है और फिर च्षोंक में ही मैं थोड़ी जी कसूरी ठी डाल कर पका दूँगी तो स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा खीर मेरी बन चुकी है तो वो मैंने एक साइड पे हटा दी है और आलो मटर की तरी वाली सबजी जब खीर बनाते हैं या हलवा बनाते हैं के साथ में खाने में बहुत अच्छी लगती है और वैसे भी अब गर्मी का मोसम आ गया है तो गर्मी में कोई भी सबजी बनाओ सुखी सुखी तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है बस मन होता है कि तरी वाली सबजी हो और वही बढ़िया लगती है हाँ जैसे घीया बनाने हो तो वोसकी तो सुखी सुखी सबजी अच्छी लगती है बट आलू की तो सुखी सबजी गर्मियों में हमारा तो बिल्कुल खाने का मन नहीं करता है तो सबजी में मैंने छोंक लगा दिया है और अब इसमें मैं तीन सीटी लगवा दूँगी वैसे तो दो सीटी में भी हो जाता है लेकिन आजकल की जो मटराती है न वो थोड़ी सी टाइट होती है तो इस वज़े से मैं इसमें तीन सीटी लगवाऊंगी और इधर मैंने पानी का मटका दो के और रख दिया है कि मटका साथ के साथ भर जाएगा और तब तक मैं आटा लगा दूँगी उधर मेरी सबजी बन के तयार हो जाएगी और बाकी के सब काम तो मेरे कंप्लीट हो चुके हैं बस सब आटा लगा के और मैं साथ के साथ रोटी बनाना शुरू कर दोंगे फिर सब खाना खा लेंगे तो एक बार फिर से पूरी रसोई फैल जाएगी क्योंकि खाने के बाद बहुत सारे तो बरतन हो जाते हैं पूरी रसोई फैल जाती है रसोई को साफ करना बरतन साफ करना तो रोटी बनाने के बाद भी लगबग पोना गंटा तो आराम से लग जाता है रसोई को समेटने में इधर मपानी का मटका भर चुका है तो मैंने उसको ढख दिया है तो फ्रेंड से आज वीडियो मैंने ज़्यादा बड़ी नहीं बनाई है बस छोटी सी वीडियो में ही बहुत सारे काम आप सब के साथ शेयर किये हैं तो फ्रेंड से आज सुबह का मेरा ऐसा ही कुछ रूटीन रहा है और आज की इस वीडियो का मैं यहीं प्रेंड करती हूँ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सब ही को मेरा प्यार भरा नमस्कार राधा स्वामी, राधे राधे, जै शुरी राधे खुश रहिए और आप सब अपना अपना ध्यान रखिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई